आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत हैं आप लोगों का बहुत-बहुत सुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों के बलेसिंग्स के वज़े से आज मैं आपसे बात कर पा रहा हूं पिछले साथ दिन से मेरी तब्यत बहुत बहुत जादा खराब थी डॉक्टर ने मुझे अभी भी अभी बेडरस्ट अडवाइज किया है बट दूर रहा नहीं गया तो सोचा कि एक छोटा सा वीडियो बना लिया जाए तो मैंने कम्यूनिटी टैप के थ्रू आपको यह नोटिफाई किया था कि मेरी तबियत बहु यह वीडियो लेकिया हूँ तो बहुत जारा टाइम में नहीं दे पाऊंगा उसके लिए मैं आपसे एडवांस में ही माफी मांगता हूँ तो चलिए सबसे पहले अगर हम कैश का डेटा देखे तो आपको देखेगा जो एक सो चौट करोड के आसपास की कैश में बाइंग किय वही डियाइज ने यहां लगबग 2,000 करोड की बाइंग किये कैश मार्केट के अंदर यह मैसिव फिगर है कैश मार्केट के अंदर अगर हम डेरिवेटिव का डेटा देखे तो यहां आपको देखने को मिलेगा कि जो क्लाइंट है उन्होंने यहां पर शॉर्ट पोजिश की तो उन्होंने यहां पर भी थोड़ी बहुत शॉर्ट पोजिशन बना के यहां पर गया है बट यह भी नेगलिजिबल है तो हम टोटल देखिए तो लगबग यहां पर 8500 के आसपास फ्रेश कांट्रेक्ट बनाए गये मार्केट ग्रीन में क्लोज हुई तो यह एक लॉं का डेटा हम इस फ्रेंट के तरह पिशारा कर रहा है तो तीनों डेटा पॉइंट का यूनी डिरेक्शनल विवय स्ट्रेंथ के तरफ की मार्केट का सेंटिमेंट स्ट्रॉंग रह सकता है तो अगर हम चार्ट पे देखिए तो लास्ट वीडियो जो मैंने फ्राइडे को बन पहला probability यह बनता है कि nifty might be 81% जो कि 9850 के आसपास में आके यहां पर आपका बी का formation करेगा अगर बी का formation होगा हमें यहां पर कोई भी एक price action मिलता है तो हम यहां पर short cut trade initiate करेंगे bet नहीं हुआ यह उपर आ गया फिर second condition यह था हमारा कि हो सकता अगर यहां होता है तो फिर 111% पर करेगा जो कि strong भी बनेगा तो 111% पर भी अगर कोई price action मिलता तो यहां पर भी हमें कोई अभी तक price action नहीं मिला और price 127% को टच करके वहां से resistance ले रहा है data point suggest करें कि market का sentiment strong रह सकता है तो फिल्हाल हम data point के साथ जाने प्रफिर करेंगे अगर फ्लैट कुल के 127% के ओपर यह निकलता है कहीं पर भी मानले जिए 20 169 के भी लेके 189 के बीच में कहीं भी खुलता और एक बर यह इसको break करता है मतलब 2190 तो एक बर हम इसे long कर सकते हैं कम quantity में trade करेंगे 25% quantity पर trade करेंगे क्योंकि nifty already resistance area में है मेरे हिसाब से इसको यहां से resistance ले ले लेना चाहिए सब्सक्राइब करेंगे 20-25 रुप्या का stop loss 1-2 के लिए हम प्लान करेंगे अगर 15 मिनिट के टाइम फ्रेम पे हमें यहां पर कोई भी एक प्राइस आक्षिन बिल जाता है इस टाइप का तो हम यहां पर इमिडियेट शॉट कर देंगे जो stop loss रखेंगे हम स्विंग के ऊपर कर रखेंगे और नीचे 1-2 के लिए प्लान करेंगे जो ट्रेड होगा वो पूरा 100% कॉंटिटी पर हम प्लान करेंगे बैंक बृष्टी की बात करें तो बैने कुछ Nifty में भी हमने कुछ सेम बिसकस किया था कि बैन निए घुski अपको बी कर दो होगा बैंक निफ्टी का तो बैंक निफ्टी ने 81 पर सेंट पर भी कोई वैसा अभी double bottom का double top का हमें यहां पर कोई भी यह नहीं दिया था confirmation अभी यह 111 पर सेंट के तरफ जा रहा है तो अगर यहां पर हमें कोई double top का करेंगे या फिर अगर मान लीजे यह फ्लैट खुलता है और फ्लैट खुलने के बाद अगर यह इसके ऊपर निकलता है तो अगर यह फ्लैट खुलने के बाद 376 के नीचे ट्रेट करता है तो हम एक अच्छा मोमेंटम दिख सकता है क्योंकि नेक सपोर्ट यहां पर है तो हम फ्लो में अपना टार्गिट मिल जाएगा तो हम 376 के नीचे शॉर्ट करेंगे ऊपर में 2.5 रुपया का स्टॉप लॉस के लिए हम प्लान करेंगे कैश का स्टॉप वील्स अगर आपने टेलिग्राम जॉइन नहीं किया तो आप इम्मीडियेट जॉइन कर लिजे क्योंकि वहां पर मैं कंटिनियूसली कैश का स्टॉप देता रहता हूं हालाकि यह लास्ट प्रिवियस से में वहां पर भी अवे अगर आपके मन में कोई कोशन हो तो आप मुझसे डारेक्टली मैसेज कीजिए मैं उसका एंसर वहां पर करूंगा और प्लस आप वहां पर जाकर स्टॉक्स देख सकते कि जितने भी स्टॉक्स मैंने दिये वह कैसा प्रफॉंड कर रहा है तो वील्स एक अच्छा यहां पर आप वहां पर जाकर देख सकते कि मैं आम बाइंग एवरीडी की डिप इन इंडो को तो वहां पर देख सकते है जो कि लगभग मैं 316 की लेबल पर इसे बाई वहां पर दिया हुआ था तो यह भी अच्छा मोमेंटम में दीख रहा है यहां पर रिजिस्टेंस है जहां पर मुल्टिपल टाइम टेस्ट किया है यहां पर भी टेस्ट हुआ है और यह वापस से इसी लेबल पर यह ट्रेट कर रहा है तो कल मालिजे 364-365 के लिए प्रेट करना स्टार्ट करता है तो एक बर वापस से यह मोमेंटम में आ जाएगा और 378 तक का रहली हमें कल देखने को मिल सकता है तो इंडो को हम भाई करेंगे अगर 364-365 के उपर में नीचे में हम 3-3 रुपया का स्टाप लस रखेंगे और इस टू के टार्गेट के लिए प्लान करेंगे अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए थैंक्स फर वाचिंग कीप लर्निंग एंड कीप अड़निग